शक्तिपीठ ज्वालामुखी मंदिर के कपाट 171 दिन बाद श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए गए हैं। देर रात तक मंदिर प्रशासन तैयारियों में जुटा रहा। मंदिर मार्ग, पार्किंग व मंदिर का चप्पा चप्पा सैनिटाइज करने के बाद व्यवस्था बनाई गई। पुलिस प्रशासन सुबह छह बजे ही मुस्तैद नजर आया और अपनी ड्यूटी पर पहुंच गया। हालांकि पहला दिन होने के कारण भीड़ नहीं लगी। एक घंटे में 20 से 25 श्रद्धालु ही दर्शन कर पाए। पुराना बस स्टैंड पार्किंग में श्रद्धालुओं को पर्ची व थर्मल स्कैन की प्रक्रिया से गुजरते हुए दर्शनों के लिए भेजा गया। स्थानीय लोकल के अलावा ऊना व हमीरपुर से भी श्रद्धालु दर्शनों को पहुंचे। अभी तक दिन तक ट्रायल किया जा रहा है। अगर सब सही रहा तो अन्य सुविधाएं भी दी जा सकती हैं। फिलहाल एक दिन में 500 श्रद्धालु ही दर्शन कर पाएंगे। मंदिर अधिकारी जगदीश शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि मंदिर श्रद्धालुओं के लिए दर्शनों के लिए खोला गया है। एसओपी के निर्देशों का पालन किया जा रहा है। बस स्टैंड में श्रद्धालुओं का पंजीकरण व अन्य प्रक्रिया के बाद ही दर्शन की अनुमति मिल रही है। बिना मास्क के भी एंट्री नहीं हो पाएगी। श्रद्धालु शौर्य ने बताया कि पुलिस व प्रशासन का पुख्ता इंतजाम देखने को मिला है। पुजारी व न्यास सदस्य सौरभ शर्मा ने बताया कि लंबे अंतराल के बाद कपाट खोले गए हैं। मंदिर प्रशासन द्वारा पुख्ता इंतजाम है। ज्वाला मां अपने सब भक्तों की रक्षा करे। पंजीकरण के बाद ही श्रद्धालु दर्शन कर पा रहे हैं। पीएल टीवी के लिए ज्वालामुखी से पंकज शर्मा की रिपोर्ट।